सर TarotReading से पहले क्लाइंट से कैसे कनेक्शन बिल्ड करें जिसके माध्यम से उसके क्वेश्चन के आंसर टैरो में रिफ्लेक्ट होंगे? क्या सेम प्रोसेस YouTube की ज़ोडिएक रीडिंग में भी होगा? तो किसी का भी रीडिंग जब हम करते हैं, अगर वो रीडिंग काम करेगी, वो तभी करेगी जब हमारा उसके साथ जो है एक एक इंटरनल एक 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 अंदर से एक कनेक्शन जो है किसी के साथ क्रिएट हुआ है। ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है समझना इस चीज़ को। मैंने शुरू में ये बात करी थी इंटेंशन की इस लाइव सेशन में, कि आपका इंटेंशन होना, आपका क्या इंटेंशन है दूसरे के प्रति, वो बड़ा मैटर करता है। तो जिसका हम रीडिंग कर रहे हैं वो बड़ा इंपॉर्टेंट है समझना कि उसको उसको रीडिंग जो है अगर हम सिर्फ एक क्लाइंट के रूप में देखते हैं, उसको सिर्फ एक हम कस्टमर के रूप में देखते हैं, तो उसको आप वो सजेशन कभी भी नहीं दे पाओगे जो एक्चुअली में कहीं ना कहीं वैलिड सजेशंस है। कुछ ऐसा समझो कि अगर तुम्हारा छोटा बच्चा तुमसे अगर कुछ सजेशन मांगेगा तो तुम उसको कैसे सजेशन दोगे, वो मैटर करता है। तो इसलिए क्लाइंट के साथ एक पर्सनल लेवल पे जो है एक कनेक्शन जो है वो अपने आप बड़ा नेचुरली क्रिएट होना शुरू हो जाता है जब हम हमारी फर्स्ट प्रायोरिटी जो है मनी नहीं है, बल्कि उसके साथ एक उसको हेल्प करने की इंटेंशन है कि उसके लिए मैं क्या कर सकता हूँ, कि उसको मैं किस तरह से सपोर्ट कर सकता हूँ। उसको जो है एक क्लाइंट की तरह ना देख के उसको जो है एक, एक, एक पर्सनल कनेक्शन की तरह देखा जाए। Then only you will be able to help the other. फिर बड़ा नेचुरली जो है वो बड़ा नेचुरली ये भी है तुम्हारा जो प्रश्न में जो है तुम पूछ रहे हो कि कैसे फिर उसके क्वेश्चंस के आंसर जो है टैरो में रिफ्लेक्ट होंगे, वो डेफिनेटली होंगे अगर तुम पूरी तरह से न्यूट्रल हो अपने अंदर और उस, उस और अपने जो है जिसका तुम रीडिंग कर रहे हो उसके साथ एक कनेक्शन तुम्हारा क्रिएट हो रखा है, तो तुम एक मीडियम बन जाते हो जहां पे जो है टैरो की विजडम जो है तुम्हारे थ्रू फ्लो करके दूसरे की हेल्प करती है। That's how it works. यश का प्रश्न है डिसीजन कैसे लें? यश, डिसीजन जो है कैसे लें, प्रश्न जो है तुम्हारा कुछ ऐसा है जहां पे भी एक कंपल्शन है, जहां पे भी एक तरह का तुम्हें जैसे कि एक तरह की एक सरदर्दी जैसे बन गई है कि तुम्हें डिसीजन लेना ही पड़ेगा, वहां पे कोई भी डिसीजन लोगे तो वहां पे ऑलमोस्ट ऐसा होगा कि वो डिसीजन जो है तुम्हें गलत डायरेक्शन में ले जाएगा।
क्योंकि ये डिसीजन लेना कुछ ऐसा होगा जैसे कि सिचुएशन कुछ ऐसी है कि फटाफट निपटा दो अब, कि निपटा के ख़त्म करो और अब डिसीजन जो है ले लो। देखो, मेरे देखे और मेरे को जो जहाँ तक इतना जितना समझ में आता है, लाइफ की सिचुएशन कुछ ऐसी है, जब भी ऐसा हो कि फटाफट एक ऐसी सिचुएशन हो कि जब ए और बी में चूज़ करना हो, तो उस वक्त जल्दबाजी करोगे तो फिर जो है उसके डिसीजन जो है वो हमेशा गलत डायरेक्शन में चले जाएंगे। डिसीजन कैसे लें? डिसीजन सिर्फ इसी तरह से लिए जा सकते हैं कि डिसीजन को तुम्हारे सामने चीज़ों को आने दो, प्रकट होने दो। मेरे देखे चीज़ें कुछ ऐसी हैं कि हम डिसीजन हम जो है जब भी हम डिसीजन को जो है पुश करते हैं, ज़बरदस्ती करने की कोशिश करते हैं, वो डिसीजन डिसीजन जो है अक्सर जो है गलत हो जाते हैं। लेकिन जब हम देखते हैं कि डिसीजन जो है वो बड़ा नेचुरली हमारे सामने एक चॉइस है, मतलब एक वो एक चॉइसलेसनेस वाली बात है कि हम देख पा रहे हैं कि ये चीज़ मेरे लिए बेस्ट है। जब कोई चीज़ हमें समझ में आ जाती है ये चीज़ मेरे लिए बेस्ट है, तो वहाँ पे डिसीजन तो नहीं लोगे, वहाँ पे ये तो नहीं कहोगे कि ये अच्छा है या बुरा है, इस अच्छे और बुरे में से मैं क्या चुनूं, जहर चुनूं या अमृत चुनूं। नेचुरली तुम जो है अमृत चुनोगे, नेचुरली तुम जो है अच्छा चुनोगे। तो लेट द डिसीजन फॉर्म, कि डिसीजन को जो है अपने सामने घटने दो, चॉइस को अपने सामने जो है घटित होने दो। और मैं इसलिए भी बोल रहा हूँ कि अक्सर जब भी हम डिसीजन बहुत बार लेने की कोशिश करते हैं तो मन से कोशिश करते हैं, और मन जो है वो बहुत शॉर्ट साइटेड है, वो सिर्फ अभी की चीज़ों को देख रहा होता है। लेकिन अगर हम थोड़ो थोड़ा चीज़ों को जो है अलाउ करें तो उसमें क्या करेंगे, उसमें क्या होगा उस सिचुएशन में, वो चीज़ें जो है सिचुएशन अपने सामने जो है प्रकट होनी शुरू हो जाती है। और जैसे जैसे वो चीज़ें प्रकट होती हैं वैसे वैसे जो है बड़े क्लैरिटी आ जाती है कि this is what my decision is. तो इस बारे में सिर्फ तुम्हारे को यही यश मैं तुम्हें कहना चाहता हूँ, जल्दबाजी मत करो, डिसीजन की जल्दबाजी मत करो, डिसीजन को घटित होने दो अपने लिए, अपनी लाइफ में। एक सिचुएशन को क्रिएट होने दो अपनी लाइफ में कि जहाँ पे तुम्हें, वहाँ पे तुम्हारे लिए कंफ्यूजन नहीं रहेगी, वहाँ पे तुम डिसीजन, तुम वहाँ पे कुछ ऐसा होगा कि तुम्हें पता होगा कि ये मुझे करना ही है, वहाँ पे सिंपली जो है तुम्हें कंफ्यूजन नहीं होगी।
तो जब तुम पूछते हो डिसीजन कैसे लें, डिसीजन को सिंपली अपने जीवन में घटने दो, सिचुएशन को बड़े अच्छे से एनालाइज कर लो, सिचुएशन को अपने सामने क्लैरिटी के साथ देख लो, तो डिसीजन बहुत ब्यूटीफुली जो है तुम्हारी लाइफ में घट जाएगा। सरिता का प्रश्न है, सर आपसे टैरो कैसे लर्न कर सकते हैं? दो ढंग से सीखा जा सकता है। एक ढंग है जो आप YouTube की मेंबरशिप के थ्रू भी सीख सकते हैं। जैसे जैसे आप वीडियोस देखना शुरू करते हैं तो आप जो है डेप्थ में जाना चाहते हैं तो फिर उनके लिए फिर मेंबर्स वीडियोस हैं उन लोगों के लिए जो थोड़ा और डिटेल में जो है इसके अंदर इन्वॉल्व होना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं। तो YouTube मेंबरशिप के थ्रू जो है आपके लिए ये पॉसिबिलिटी बनती है। जब आप चैनल पेज पे जाते हैं तो उसमें ज्वाइन का बटन शो करता है और उस ज्वाइन के बटन को जब आप दबाते हैं तो उसमें ऑप्शंस आती हैं आपके पास। पहली दो ऑप्शंस जो हैं वो सिर्फ चैनल को सपोर्ट करने के लिए हैं। तीसरा जो ऑप्शन है वो वीडियोस, उसमें जो है आपके पास ऑप्शन होता है डिटेल में वीडियोस देखने का। फिर उसमें फिर और भी जो है ऑप्शंस हैं। ये ऑप्शंस उन लोगों के लिए हैं जो एक पर्सनल लेवल पे जो है मुझसे सेशन भी लेना चाहते हैं। तो उसमें से जो आपको बेस्ट लगे वो आप चूज़ कर सकते हैं। तो वीडियोस का ऑप्शन जो है वो थर्ड ऑप्शन से जो है शुरू होता है। और दूसरा ऑप्शन है लर्न करने का, मुझसे जो है आप डायरेक्ट वन टू वन लर्न कर सकते हैं और उसका जो कोर्स का जो ड्यूरेशन है वो करीबन तीन महीने है, तीन से चार महीने भी हो जाता है कई बारी। हफ्ते में दो सेशंस होते हैं ऑनलाइन। जैसे मैं अभी आप सबसे बात कर रहा हूँ तो मैं आप वो सेशन जो है एक इंडिविजुअल लेवल पे होता है, एक अकेले वन टू वन पे वो सेशन चलता है। और वो सेशन कुछ ऐसा भी है कि उसमें सिंपली आपकी पर्सनल लाइफ के साथ जो है मैं कनेक्ट करता हूँ, आप मेरे साथ कनेक्ट करते हैं और जो भी एक पर्सनल लेवल पे जो है आपको जो हेल्प हो सकती है वो आपकी की जाती है, आपको मार्गदर्शन दिया जाता है। टैरो भी आप सीखते हैं लेकिन साथ-साथ जो है आपकी एक SpiritualJourney भी साथ में जो है शुरू हो जाती है। तो एक पर्सनल वन टू वन जो है एक वो बहुत एक इंडिविजुअल लेवल पे जो है वो सेशन है जो होता है। जिन्होंने टैरो जो है अगर जो जिनके लिए वो ऑप्शन जो जिनके लिए वो डिफ़िकल्ट लगता है वन टू वन के लिए, तो वो YouTube के थ्रू जो है मेंबरशिप के थ्रू भी सीख सकते हैं। तो दीज आर द पॉसिबिलिटीज़ जिससे जो है आप सीख सकते हैं।